Welcome guys, GK MCQs MK channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए GK MCQs MK channel को और पाइए रोजाना मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो आपके एंट्रेंस एग्जाम, कंपटीशन एग्जाम के लिए बहुत ही बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। सो गाइज, आपके कमेंट आ रहे थे सर इंग्लिश लैंग्वेज में भी होना चाहिए, हिंदी और इंग्लिश दोनों में होना चाहिए, तो ये वीडियो आ गया है आपके लिए, ठीक है। इसमें इंग्लिश भी इंक्लूड कर दी गई है और हिंदी भी, यानी कि दोनों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इंग्लिश मीडियम वालों को भी बहुत अच्छा रहेगा और हिंदी मीडियम वालों के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। बस आपको तो कंटिन्यू वीडियो देखना है ताकि आपकी तैयारी अच्छी हो सके, ठीक है। तो देखिए आपकी डिमांड के अकॉर्डिंग मैंने काम किया है, बस आपका लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर देना, बस यही चाहिए। तो चलते हैं और आपके क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम भी बहुत नज़दीक आने वाले हैं, कंपटीशन एग्जाम भी बहुत नज़दीक आने वाले, तो ऐसे में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एक दिन में जितने निकालेंगे ना अपना ही फ़ायदा है, ठीक है। तो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, देख सकते हो आप, ठीक है, एमसीक्यूज, क्योंकि आपके एंट्रेंस एग्जाम में यही क्वेश्चन बनते हैं। तो चलिए, और कुछ भी चाहिए तो कमेंट करके बता देना गाइज, आपका अपना चैनल है। पहला क्वेश्चन है, क्रोमोसोम आर रिलेटेड विथ, यानी कि गुणसूत्र संबंधित होते हैं। कितना सिंपल क्वेश्चन है, क्रोमोसोम आर रिलेटेड विथ किससे संबंधित होते हैं? रेस्पिरेशन श्वसन से, रिप्रोडक्शन प्रजनन से, ट्रांसमिशन ऑफ हेरिडिटी कैरेक्टर यानी कि अनुवांशिक गुणों के स्थानांतरण, या फिर डाइजेशन पाचन से। तो सिंपल सा इसका तो आंसर हो जाएगा मना कि अनुवांशिक गुणों के हस्तांतरण से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट का तो आपको बताना पड़ेगा, उसके बाद मैं आंसर दूंगा, ठीक है, ताकि आपकी प्रैक्टिस भी अच्छी होती रहे। हाँ, ये चार ऑप्शन हो गए यहाँ पे। तो क्वेश्चन है आपका, पहले हिंदी में पढ़ लेते फिर इंग्लिश में देख लेंगे, ठीक है। क्रेब्स चक्कर में भाग लेने वाले बहुत सारे एंजाइम किस स्थान पर रहते हैं? Most enzyme they take part in Krebs cycle are located in mitochondria matrix, cytoplasm, inner mitochondrial membrane या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन, यानी प्लाज्मा झिल्ली जिसको बोलते हैं। बताइए, क्रेब्स चक्र में भाग लेने वाले बहुत सारे एंजाइम किस स्थान पर रहते हैं? और ये हार्ड क्वेश्चन है आपके लिए, आप बोल रहे थे ना सर इजी क्वेश्चन है, हार्ड क्वेश्चन भी दो, तो ये हार्ड क्वेश्चन भी आ गए। सिलेक्ट करना है वन ऑप्शन और रफ कॉपी में लिख लो आपके कितने सही जाते हैं कितने गलत जाते हैं, क्योंकि पहला वाला तो इजी था, ये सेकंड वाला थोड़ा टफ है। आई होप आपने सेलेक्ट कर लिया होगा वन ऑप्शन। अपनी ईमानदारी से वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लो ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छी होती रहे, ठीक है। सो गाइज, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारे पास आंसर माइटोकॉन्ड्रिया, यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया मैट्रिक्स इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा पास्ट, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, क्रेब्स चक्र में भाग लेने वाले बहुत सारे एंजाइम इस स्थान पर होते हैं माइटोकॉन्ड्रिया मैट्रिक्स में। याद रह जाएगा, अगर याद नहीं रहता चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइनस का भ्रूण होता है, embryo of Pinus is haploid, diploid, triploid या फिर मल्टीप्लॉइड। वन ऑप्शन आपको सिलेक्ट कर लेना है। पाइनस का भ्रूण होता है किसमें होता है? ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे यार आपके, देखना बहुत सारे। इजी तो हमने करवा दिए और आपको आप भी गए होंगे। इजी जाए तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हर हार्ड भी आ जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हमारा मकसद एंट्रेंस क्रैक करना है, कंपटीशन एग्जाम को फाइट करना है बस। आई होप आपने सेलेक्ट कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा हैप्लॉइड, ठीक है। पाइनस का जो भ्रूण होता है वो हैप्लॉइड में होता है, यानी कि हैप्लॉइड, ठीक है, हैप्लॉइड प्रकार का होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। थोड़ा सा इसको लार्जेस्ट कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ताकि आपको भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। देखो आपकी डिमांड के अकॉर्डिंग ही पूरा काम हो रहा है। और कुछ भी चाहिए तो बोल देना। वही टैंकर के वर्गीकरण में जीवाणु को कौन सा स्थान दिया गया है? वही टैंकर के वर्गीकरण में जीवाणु को कौन सा स्थान दिया गया है? Most important. Where as place of bacteria in the classification of Whittaker system? Protista, Monera, plant, fungi. बहुत अच्छा, यानी कि जीवाणु कौन से वर्ग में आते हैं? क्या प्रोटिस्टा में आते हैं, क्या मोनेरा में आते हैं, क्या पादप में आएंगे, क्या कवक में आएंगे? बताइए। बहुत इजी क्वेश्चन है। अगर आपने इलेवंथ एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ी होगी तो इसको तो आप सही करोगे, हंड्रेड परसेंट सही करोगे। और बहुत से तो सही ऑप्शन चूज कर लिया होगा। सो सिंपल इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा मोनेरा जगत, ठीक है। मोनेरा में ये सब सारे बैक्टीरिया मोनेरा में आते हैं गाइज, ठीक है ना। और मैंने बताया भी था। और प्लांट में सारे पौधे आ जाएंगे, और कवक में आपको पता है कवक फंजाई, ठीक है। और फिर प्रोटिस्टा में कौन आएगा? प्रोटिस्टा में हमारे जो कि प्लाज्मोडियम हो गया, डायटम्स हो गए, ठीक है, ये सारी चीज़ें आ जाएगी। नेक्स्ट है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है आज के। अगला क्वेश्चन है, रोटी के लिए उपयोग किया जाने वाला गेहूं का वैज्ञानिक नाम बताइए। रोटी के लिए यूज होता है गेहूं तो, ठीक है, तो उसका वैज्ञानिक नाम बता दो guys. What is the scientific name of wheat, use of bread, ठीक है, use for bread. Triticum aestivum, triticale या फिर ट्रिटिकम की सभी जातियां या फिर सेकेल। कर लिया वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लो जल्दी जल्दी, ताकि बहुत सारे क्वेश्चन आपको करवा सके हम। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा ट्रिटिकम एस्टिवम, ठीक है, ये होता है इसका वैज्ञानिक नाम गेहूं का, ठीक है। तो इसी प्रकार थोड़ा सा आलू का भी रख लेना, थोड़ा सा मटर का भी रख लेना, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, थोड़ा सा इसका वन ऑप्शन यहाँ पर ऐड है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन है आपका, the smallest flower in the world is, विश्व का सबसे छोटा पुष्प कौन सा है? लोटस, कमल, वुल्फिया, कैक्टस, नागफनी, नॉन ऑफ दिस, उपयुक्त में से कोई नहीं। विश्व का सबसे छोटा पुष्प बता दो गाइस, जनरल नॉलेज का क्वेश्चन आ गया और वन ऑप्शन आपने सेलेक्ट भी कर लिया होगा, ठीक है। सो सिंपल इसका राइट को ऑप्शन हो जाएगा हमारा उपयुक्त में से कोई नहीं। अगर फिर उपयुक्त में से कोई नहीं है तो फिर क्या है? इसका आंसर तो आपको देना है कमेंट में, विश्व का सबसे छोटा पुष्प कौन सा है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट। अगर फिर आपको नहीं आता है तो फिर इसका आंसर मैं बताऊंगा, ठीक है ना। बट देखो कौन इंटेलिजेंट है, कमेंट में आपको बताना है विश्व का सबसे छोटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है गाइस। इस तरह के क्वेश्चन अक्सर बनते हैं कि द जिंजर इज ए अदरक होता है, यानी कि अदरक किसका रूपांतरित होता है गाइस? फ्लावर का, बड्स यानी कि कलियां का, मॉडिफाइड रूट यानी कि जड़ का रूपांतरण, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं, none of the above. Guys ऐसे क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं, जैसे यहाँ पर अदरक का पूछा है ना, आपसे आलू का पूछ लिया जा सकता है, अरबी का पूछ लिया जा सकता है, आपके जो यूज होता है चाय बनाने में क्या यूज होता है, लौंग होता है, उसका भी पूछ लिया जा सकता है, है ना। किसके रूपांतरण है ये अक्सर पूछ लिया जाता है ऐसे क्वेश्चन। हाई लेवल के एग्जाम होते हैं वहाँ पर भी बनते हैं ऐसे क्वेश्चन, तो आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। तो अदरक का तो बता दो, पता ही होगा ना आपको, इलेवंथ में पढ़ा होगा ना, सब इलेवंथ पढ़ के आए, सबको मालूम होना चाहिए। बट आपकी प्रैक्टिस यहाँ पर हो रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। GK MCQ MK channel आपके साथ है, don't worry. One option select कर लिया होगा, ठीक है। तो चलिए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। ना ही पुष्प का है, ना ही कलिया का है, ना ही रूपांतरित जड़ का है। I hope कि तने का स्टेम का होगा, ठीक है। तो इसी प्रकार अरबी हो गए, आपके आलू हो गए, इनका पता आपको रखना है। गाइस इसके ऊपर अलग से वीडियो हो जाएगा कोई किसका रूपांतरण कौन है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं उनका हम, अ, ब्रीफली डिस्कस कर लेंगे अलग से एक टॉपिक लेके, ताकि सारे आपको एक जगह याद हो जाए, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या होगा, सी फोर चक्कर को यह भी कहा जाता है, C four cycle is also known E M P cycle, T C A cycle, या फिर एच एवं स्लेट पाथवे, या फिर पेंटोज फास्फेट पाथवे।
सी फोर चक्कर यानी कि जो सी फोर साइकिल होती है ना, क्या बोल सकते हैं इसको आप, और किस नाम से और नाम से पुकार सकते हो? आल्सो क्लोइज वन ऑप्शन सेलेक्ट करना है आपको। कर लिया। सो गाइज इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हैच एवं स्लेक पाथवे, ठीक है। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा वह ऑप्शन थ्री, ठीक है। और गाइज आप जो ऑप्शन चूज कर रहे हो और उसके बाद जो मैं इसका राइट ऑप्शन बता रहा हूँ ना, दोनों को कंपेयर करके आपको बताना है कि आपके कितने गलत गए और कितने सही गए, ताकि आप खुद का एनालिसिस कर सको, क्योंकि लॉकडाउन में आप कहीं कोचिंग तो जा नहीं रहे होंगे, ठीक है। तो यही आपकी मैं चाहता हूँ कि आपका इतनी तैयारी हो कि आपको कोचिंग को जरूरत ही ना पड़े, ठीक है। देखो सभी स्टूडेंट किसी न किसी आ, कोई मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं, कोई उससे भी लो लेवल से बिलोंग करते हैं, जो अफोर्ड नहीं कर सकते कोचिंग को। मैंने सोचा क्यों ना उनको फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियो बना बना के उनको सिखाया जाए। नेक्स्ट और आपका सपोर्ट भी बहुत सारा देखने को मिल रहा है, लाइक आ रहे, अच्छे खासे सब्सक्राइबर आ रहे, बस वीडियो को शेयर कर दिया करो जिसकी इनकी ज़रूरत है बस, और तो कुछ नहीं चाहिए आपसे, ठीक है ना। और मेरे को पता है ये सब आप कर रहे हैं ताकि हमारे सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाए ना पूरे, तो लाइव आने का मौका मिल जाए और क्या, ठीक है। चलते आगे। नेक्स्ट है, पीला हरा वर्णक किसमें पाया जाता है? Yellow green pigment is found in xanthophyte, chlorophyte, phaeophyte, rhodophyte. बता दो गाइस इसका राइट ऑप्शन, फटाफट से चूज कर लो ताकि हम जितना हो सके कम टाइम में अधिक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कर सके, ठीक है। कर लिया होगा आपने, इंटेलिजेंट हो वैसे आप। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा जेंथोफाइट, ठीक है। जेंथोफाइट में पीला हरा पिगमेंट पाया जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आज के तो क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं ना, इस लेवल के होने चाहिए। आपको बोल रहे थे ना सर थोड़ा हार्ड, इसी लेवल के क्वेश्चन होने चाहिए, ठीक है। और इजी भी होना चाहिए, तो क्योंकि आप हार्ड पढ़ते पढ़ते इजी क्वेश्चन को भूल जाते हो, मेरे को पता है, मेरे को पता है ना एंट्रेंस कैसे क्रिएट होता है। सर्वप्रथम संश्लेषित कार्बनिक रसायन है, सर्वप्रथम संश्लेषित कार्बनिक रसायन है। First synthetically prepare organic compound was glucose, methane, benzene, urea. सर्वप्रथम संश्लेषित कार्बनिक रसायन ऑर्गेनिक कंपाउंड आपको बताना है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा है जो सबसे पहले सिंथेसिस किया गया था। चूज कर लिया।
आई होप आपने कर लिया होगा, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा यूरिया, ठीक है, याद रह जाएगा ना, यूरिया सबसे पहले सिंथेसिस किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है आज, ऐसे क्वेश्चन तो रिपीट भी हो सकते हैं गाइस, थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं, बहुत सारे तो इनमें से देखने को मिल जाएंगे आपको। पादपों का कौन सा भाग SO2 प्रदूषक से प्रभावित होता है? Which part of the plant effect due to the SO2 pollution? Chloroplast, mitochondria, xylem, lysosome. पादपों का कौन सा भाग SO2 प्रदूषित, अ, से, प्रदूषक से प्रभावित होता है? SO2 जो प्रदूषक है ना, उससे प्रभावित होता है। कौन होता है पता नहीं है तो पता कर लेना। वैसे वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लो, कोई सा भी गलती सही बट सेलेक्ट कर लो, ताकि थोड़ा सा आपको तुक्का लगाना भी तो आना चाहिए ना। नेगेटिव मार्किंग नहीं होती वहाँ पर, तो ऐसा ही करना पड़ता है फिर, ठीक है, अंदाजे से, और वो भी बहुत सा सही चला जाता है। कर लिया होगा आपने one option select, so simple इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, यानी कि SO2 प्रदूषक से क्लोरोप्लास्ट प्रभावित होता है, इफेक्ट होता है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चेरनोबिल घटना किस वर्ष हुई थी? चेरनोबिल घटना, when Chernobyl tragedy take place, ये कुछ डेट यहाँ पर दी हुई है, थोड़ी सी डिफिकल्टी हो सकती है बट कोशिश कीजिए। सो सिंपल कर लिया होगा वन ऑप्शन सेलेक्ट आपने, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा 26 अप्रैल 1986, 1986, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं गाइज। हाँ, निम्न में से कौन सा शैवालों का एक समूह है? Which of the following is group of algae? कौन सा शैवालों का एक समूह है बताइए। तो इस आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए, कारा, फोकस, पोलिसफोनिया, सेकंड है वोल्वॉक्स, स्पाइग्योरा और क्लेमाइडोमोनास। नेक्स्ट है पोरीफायरा, ऑक्टो, ऑक्टोपेरस, यूलोथ्रिक्स। नेक्स्ट है सारगोसम, लेमिनोरिया और ग्रेसिलेरिया। निम्न में से कौन सा शैवालों का एक समूह है? Which of the following is group of algae? तो आपको सही चूज करना है गाइस, ये समूह सही होना चाहिए, यानी कि तीनों में ठीक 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 होना चाहिए, यानी कि वो समूह होना चाहिए, आप समझ गए होंगे। तो वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लो। इलेवंथ का है क्वेश्चन एनसीईआरटी का, I hope आपने कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन जो होगा ना वो हो जाएगा हमारा वोलवॉक्स, एस्पाइगेरा और क्लेमाइडोमोनास, ठीक है। अब ईमानदार से बता दो किस किस का सही था ऑप्शन सेकंड। बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा जिसका ऑप्शन सेकंड सही था, क्योंकि इसका राइट ऑप्शन ये होगा वोलवॉक्स, स्पाइग्योरा और क्लेमाइडोमोनास। जिनका गलत था कोई दिक्कत नहीं, एक बार और वीडियो को देख लेना हो, उनका ये पनिशमेंट है जिनका गलत है, ठीक है। और मैंने बताया रखा है कि अगर मेरे सारे वीडियो देखने हैं तो नीचे लोगो आ रहा है, लोगो पे क्लिक करो, क्लिक करते वीडियो का ऑप्शन ऊपर ओपन हो जाएगा, सारे वीडियो की लिस्ट आपके सामने ओपन हो जाएगी। जो भी वीडियो आपने मिस कर दिया हो, आ, कहीं पर आपने वीडियो नहीं देखा हो, किसी दिन कहीं पर काम पड़ गया हो आपके, तो उनको देख सकते हो आप, ठीक है। मैंने वो बता रखा है आपको, पिछले वीडियो में बताया था, और आपको समझदार हो, इंटेलिजेंट स्टूडेंट हो। चलते आगे, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं गाइस, सेम यही क्वेश्चन, इससे बाहर नहीं आएंगे। ऐसे मैं प्रकार बताऊं, ऐसे तो नहीं आएंगे, मतलब आपको टारगेट बता रहा हूँ किस प्रकार क्वेश्चन आता है। हाँ और हाँ, ये तो है कि रिपीट हो सकते हैं, जो आप यहाँ पर पढ़ रहे हो ना, ये के क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है आपका, एक चीय परिचित सूक्ष्म जीव कीटनाशी है, a popular microbial insecticide, popular, ठीक है। देखो हिंदी में थोड़ा सा आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो कोई दिक्कत नहीं, पेपर में आपको इंग्लिश भी दी जाएगी, तो वहाँ से आप पेपर में इंग्लिश का सहारा ले सकते हो और इंग्लिश की भाषा मानने है, ठीक है। हिंदी में कोई मिस्टेक रहते हैं ना तो ये भाषा मान रहे हैं इंग्लिश वाली। तो पॉपुलर माइक्रोबायल इंसेक्टिसाइड आपको बताना है, कैंडिडा, ईस्ट, बेसिलस थुरिंजिएंसिस और यहाँ पर दिया हुआ है स्टेफाइलोकोकस ऑरियस। बताइए popular microbial insecticide. I hope आपने कर लिया होगा ऑप्शन सेलेक्ट। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका बेसिलस थुरिंजिएंसिस, ठीक है, एक पॉपुलर माइक्रोबायल इंसेक्टिसाइड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अम्लीय वर्षा का कारण क्या है? कोज बताना है आपको acid rain are pollution of C O two का प्रदूषक, सी ओ टू का प्रदूषक, population, pollution of S O two, ठीक है, pollution of S O two and N O two, यानी कि एस ओ टू और एन ओ टू का प्रदूषक, डस्ट पार्टिकल धूल के कण, ऑटोमोबाइल पोल्यूशन वाहनों से निकलने वाला धुआं। अम्लीय वर्षा का कारण क्या है गाइस बता दो, क्या कोज है जिसके कारण एसिड रेन होती है, आपने देखा होगा, और बहुत ही हार्मफुल होती है जो वाटर के जो हमारे जीव जंतु है उनके लिए। तो इसका कारण क्या है? वन ऑप्शन आपने चूज कर लिया होगा इन चारों में से, इतना टाइम नहीं लगना चाहिए गाइज आपको, क्विकली वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया करो, क्योंकि एग्जाम में भी आपको ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा।
आई होप आपने कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा SO2 और NO2 का प्रदूषक। अगर आपको पता नहीं था तो याद कर लेना, लिख लेना ताकि आपका ही भला हो, ठीक है। एक बार इंट्रांस में सिलेक्शन हो जाए कॉलेज में तो फिर मज़े ही मज़े है, ठीक है। ये दिक्कत अभी आएगी आपको, बाद में कोई दिक्कत नहीं आएगी। कॉलेज में किसी प्रकार से एंट्री मार लो आप तो, जैसे मान लो आपको कुशाली इधर है, आपको बताऊँ मैं, अभी आप यहाँ हो, आपको अभी आप यहाँ हो, आपको इस कुशाली में जाना है, यानी कि कॉलेजेस में जहाँ पर चार साल आपको बिताने हैं, ठीक है। आपके सामने बटे एक दीवार है जिसका नाम है एंट्रेंस एग्जाम, तो इसको तोड़ के आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से आप तोड़ सकते हो, क्योंकि क्वेश्चन यही पूछे जाएंगे। जिससे इंट्रांस क्रैक हो गया, ये इंट्रांस दीवार है, वो तोड़ के इसको यहाँ आ सकता है। यहाँ पर चार साल तक कुशाली कुशाली है, और बाद में भी कुशाली अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से करते हो तो, ठीक है, हो गया। नेक्स्ट है आपका पादप जगत में सबसे बड़ा बीजांड किसका होता है? In plant kingdom largest ovule is Cocos, Gnetum, Cycas, Pinus. सबसे बड़ा बीजांड कर लिया होगा वन ऑप्शन आपने सिलेक्ट, मेरे को पता है इंटेलिजेंट हो आप। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा साइकस, ठीक है। साइकस में सबसे बड़ा बीजांड होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और मैं तो कहता हूँ कि दो बार देख लेना वीडियो को, अगर एक बार में समझ नहीं आया ना, दो बार देख लो, तीन बार में तो आपको खुद याद हो जाएगा सारा का सारा, ठीक है। और पूरा दिन है आपके पास तो देख लिया करो, ये हेडफोन का यूज किया करो लेकिन, ताकि आपको आपके आसपास की आवाज़ें ना आए, ठीक है। पूरी आवाज़ आपके माइंड में, आपके ब्रेन में स्टोर हो। इंटरेस्ट तक याद रख लो आप तो बस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राइबुलोज बाइफॉस्फेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम अभिक्रिया को उत्प्रेरित करता है। राइबुलोज बाइको यहाँ पर दिया, बहुत अच्छा है। राइबुलोज हमारा जो बाईपासफेट है कार्बोक्सिलेज एंजाइम अभिक्रिया को उत्प्रेरित करता है। आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए, ऑप्शन थोड़े बड़े तो, तो आपको थोड़ा का रीडिंग करने में टाइम लग सकता है। ऑक्सेलो एसिटिक एसिड और एसिटाइल को एंजाइम के मध्य, CO2 तथा राइबुलोज वन फाइव बाईफॉस्फेट के मध्य। नेक्स्ट ऑप्शन है राइबुलोज बाईफॉस्फेट और फाइकोग्लिसिड के मध्य। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो आपको वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। ये हमारा तीन हो गया। चौथा है पीजीए तथा डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट के मध्य। अगर गाइस आपको थोड़ी दिक्कत हो रही है पढ़ने में तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो और इसका वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हो, ठीक है। तो कर लिया होगा आपने सेलेक्ट, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका CO2 तथा राइबुलोज वन फाइव बाईफॉस्फेट के मध्य, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही अच्छे आपके लिए रहेंगे ये। पंखदार बीज निम्न में से किसमें पाया जाता है? Winged seed found in Cycas, Pinus, paper जाते हैं या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। पंखदार बीज, विंग्ड सीड्स, जिसने इलेवेंथ अच्छे से पढ़ी होगी तो इसका आंसर दे देगा एक सेकंड में। सो गाइज इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा वन ऑप्शन आपने कर लिया वो सिलेक्ट, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा पाइनस, ठीक है, पाइनस इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका अनुवांशिक पुनर्गठन होता है, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन ऑकर थ्रू अर्धसूत्री विभाजन एवं निषेचन के द्वारा, meiosis and fertilization, mitosis and fertilization, समसूत्री विभाजन एवं निषेचन द्वारा, माइटोसिस एंड मियोसिस यानी कि समसूत्री अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा, या फिर उपयोग में से सभी। वन ऑप्शन आपको चूज करना है। आई होप कर लिया होगा, इतना टाइम आप नहीं लगा सकते क्योंकि आप समझदार हो। नेक्स्ट इसका जो आंसर हो जाएगा हमारा अर्धसूत्री विभाजन एवं निषेचन, मियोसिस एंड फर्टिलाइजेशन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वह कौन सी गैस है जिसे हरित प्रभाव गैस कहा जाता है? Gas which known as green house gas are C O two, O two, N O two, N H three, chlorofluorocarbon C O two, N H three, N O two, C H four, N two, C O two, N H three, chlorofluoro यानी कि सी एफ सी जिसको बोलते हैं, C O two, C H four, N O two. ये चारों ऑप्शन आपके सामने है और इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा, क्योंकि ये क्वेश्चन हम इजी क्वेश्चन में कर चुके थे, तो इजी क्वेश्चन कैसे हार्ड बन जाता है देख लो यहाँ पर। C chlorofluorocarbon, C O two, C H four, N O two. Easy question में हमने इसका डिस्कस किया था, तो इसका राइट ऑप्शन मेरे को पता है ऑलमोस्ट सबको आ गया होगा। तो ये सारी चीज़ें हमारी क्या है, हरित प्रभाव गैस, ठीक है। चलते आगे की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रकाश संश्लेषण में प्रकाशीय अभिक्रिया कहाँ संपन्न होती है? प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश अभिक्रिया कहाँ संपन्न होती है? In photosynthesis light reaction occur in thylakoid, freight chain, stroma, all of the उपयुक्त सभी, ऑल ऑफ द अबव। प्रकाश संश्लेषण में प्रकाशीय अभिक्रिया कहाँ संपन्न होती है? वन ऑप्शन आपने चूज कर लिया होगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा थैलेकॉइड, ठीक है, थैलेकॉइड इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। थैलेकॉइड में प्रकाश संश्लेषण में प्रकाशीय अभिक्रिया संपन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रजत तंतु क्रांति किससे संबंधित है? Silver fibre revolution in related with fluid control, fish production या फिर कॉटन प्रोडक्शन या फिर मिल्क प्रोडक्शन। गाइस आपको आसपास से कोई म्यूजिक का सिस्टम की आवाज़ आ सकती है तो उसने आसपास कोई प्रोग्राम होगा तो आपको बिल्कुल उस पर ध्यान नहीं देना है, आपको तो ओनली क्वेश्चन और मैं जो बोल रहा हूँ उस पर फोकस करना है, ठीक है। इनका तो काम ही यही है, कुछ ना कुछ होता रहता है रोजाना, ठीक है। आपको तो अपना फ्यूचर सिक्योर रखना है, बेटर बनाना है, ठीक है ना। और रोजाना देख लिया करो दो से तीन बार वीडियो ताकि आपको याद हो जाएंगे। थोड़े टफ है क्वेश्चन तो दो से तीन बार देख लेना गाइस। टफ भी करना जरूरी है क्योंकि ऐसे क्वेश्चन ही आपसे पूछे जाते हैं अक्सर ज़्यादातर इसी टाइप के। तो रजत जो तंतु क्रांति किससे संबंधित है? बाढ़ नियंत्रण से, मछली उत्पादन से, कपास उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन से। रजत तंतु क्रांति, हरित क्रांति, दूध क्रांति, बहुत सारी ये सफेद क्रांति, ये सारी क्रांतियों के बारे में भी पूछ लिया जाता है एक दो क्वेश्चन। तो रजत क्रांति किससे संबंधित है आपने चूज कर लिया होगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा कपास उत्पादन, cotton production, production right option is. Next question, vitamin E का रासायनिक नाम बताइए। मैंने आपसे बोला था विटामिन वाला चैप्टर वीडियो देख लेना, जिन्होंने देख लिया होगा तो, तो हंड्रेड परसेंट इसको सही करेगा। अगर जिन्होंने नहीं देखा है और जिसका अभी भी गलत जाता है देखने के बाद भी, तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, विटामिन वाला वीडियो देख लेना। क्वेश्चन तो बनेगा बनेगा एक से दो विटामिन से related. Identify chemical name of vitamin E, ascorbic acid, retinol, thiamine, tocopherol. Right option आपको चूज करना है गाइस, और क्विकली आपको चूज करना है क्योंकि आपको एंट्रेंस एग्जाम, आपके कंपटीशन एग्जाम में टाइम ज़्यादा मिलने वाला नहीं है, तो थोड़ी हैबिट रखो करेक्ट ऑप्शन आपको जल्दी चूज करने की, वहाँ पर टिक आपको जल्दी लगाना है गाइस। कर लिया होगा आइडेंटिफाई आपने केमिकल नेम विटामिन ए का, विटामिन ई का। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा टोकोफेरॉल, ठीक है। और इसके ऊपर मैंने वीडियो ऑलरेडी बना दिया है कि केमिकल नेम, सभी के केमिकल नेम, अगर वो वीडियो नहीं देखा है ना तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उस वीडियो को देख लेना। जिन्होंने देख लिया अगर फिर भी गलत गया यानी कि आपने याद नहीं हुआ तो देख लेना, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दूंगा, ठीक है ना। तो ये विटामिन का चैप्टर वाली प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है आपकी। नेक्स्ट है राइबोफ्लाविन है, देखिए पूछ लिया क्वेश्चन, विटामिन से देखो कितना क्वेश्चन बन रहे हैं। Riboflavin is vitamin, plant, antibiotic या फिर क्लोरिंग सब्सटेंस। क्या है राइबोफ्लेविन? सो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका विटामिन। राइबोफ्लेविन क्या है? विटामिन, ठीक है, क्योंकि आपको पता होगा विटामिन से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं, तो देख लेना वीडियो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अगर नहीं देखा है तो। नेक्स्ट है आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अगार अगार निम्न में से किससे प्राप्त होती है? Agar agar is produce by which of the following? Giardia से, जिलेटिनियम, ग्रेसिलेरिया, उपयुक्त में से कोई नहीं, ये आपको बताना है। तो वन ऑप्शन आपको चूज कर लेना है यहाँ पे, तो आपको बिना टाइम वेस्ट के ऑप्शन चूज कर लेना है। तो कर लिया होगा आपने वन ऑप्शन चूज, चूज कर लिया, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा गाइस जेलिडियम से, ठीक है, एगार एगार जेलिडियम शैवाल से प्राप्त होता है, ठीक है। पता नहीं है तो ये आपको अब पता होना चाहिए, वीडियो देखने के बाद तो सबको स्टोर होना चाहिए आपके माइंड में। नेक्स्ट है आपका, भारत के पश्चिमी घाट पर मुख्यतः कौन से प्रकार के वन पाए जाते हैं? The type of forest mainly found in western coast of India is sub tropical deciduous यानी कि उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती, ट्रॉपिकली मॉइस्ट डेसिडस यानी कि, अ, उष्ण कटिबंधीय नम पर्णपाती, ट्रॉपिकल डेसिडस यानी उष्ण कटिबंधीय हो गया हमारा, या फिर एवरग्रीन फॉरेस्ट सदाबहार वन भारत के पश्चिमी घाट पर। इंडिया का नक्शा तो पता है ना सबको, कुछ इस प्रकार का इमेजिनेशन कर सकते हो आप, ठीक है। रफ ग्राफ, तो ये तो हमारा उत्तर होता है, ये दक्षिण होता है, ये पश्चिमी और ये उत्तर, ठीक है, पश्चिमी ये पूर्व, ठीक है, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम। तो ये किस घाट की? पश्चिमी घाट की। तो अब तो आ जाना चाहिए आपको। सो सिंपल इसका राइट ऑप्शन आपने चूज कर लिया होगा, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सदाबहार वन, पश्चिमी घाट पर। पश्चिमी घाट से क्या तात्पर्य है अभी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है सदाबहार वन पाए जाते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, हेक्सोज शर्करा के एक अणु को बनाने के लिए कितनी संख्या में केल्विन चक्कर लगेंगे? How many turn of Calvin cycle, uh, Calvin cycle produce one molecule of hexose? 2, 6, 4, 8। One option select now. I hope आपने वन ऑप्शन चूज कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा 6, 6। हेक्सोन शर्करा के एक अणु को बनाने के लिए कितनी संख्या में केल्विन चक्कर लगेंगे? 6, 6 चक्कर लगेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बहुत अच्छे क्वेश्चन है गाइज। निम्न में से किसे कोशिका की आत्महत्या की थैली बोलते हैं? Which of the following is called suicidal bag of the cell? Most important question, और सबका ये राइट जाना चाहिए क्योंकि आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो इस क्वेश्चन को, तो आठवीं नाइन्थ में पढ़ लिया होगा बहुत सारे हैं तो ठीक है। और जिसने ध्यान से पढ़ा होगा तो, तो अभी दे देगा right option. Lysosome, ribosome, nucleosome, Golgi का है। किसको बोलेंगे आप सुसाइडल बैग? और आप एक बार जो पढ़ लेते हो ना गाइस, वो हमेशा लाइफ टाइम काम आता है, क्योंकि साइंस चीज़ ऐसी है, देखो साइंस का ज्ञान कभी बेकार नहीं जाता। साइंस का जो ज्ञान है ना हमेशा काम आता है। आपने बचपन भी कोई चीज़ पढ़ी होगी ना, हमेशा वो रहने वाली है, ठीक है। तो वो चीज़ आपको पता होना चाहिए और ये ज्ञान आपके बहुत काम आता है, क्योंकि आजकल दुनिया में हर चीज़ हर जगह साइंस लग रहा है और हर चीज़ ईजी साइंस की वजह से हो पा रही है, ठीक है ना। आई होप आपने वो ऑप्शन चूज कर लिया होगा गाइज। सो सिंपल इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा लाइसोसोम। लाइसोसोम को सुसाइडल बैग आप बोल सकते हो, ठीक है गाइज। आपको इंग्लिश के बोल रहे थे तो इंग्लिश के ना हमारा जो JK Loan Job चैनल है, JK Loan Job, वहाँ पर भी मैं अपलोड कर दूंगा इंग्लिश का, तो वहाँ से भी देख लेना, ठीक है। अगर जिसको पता नहीं है हमारा JK Loan Job चैनल, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर मैं इंग्लिश और हिंदी के भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन अपलोड कर दूंगा, क्योंकि जितना जल्दी हो सके अपन को करना है, ठीक है। तो कुछ उस चैनल पर और कुछ इस चैनल पर कर देंगे डिवाइडेड, ठीक है, ताकि आपका कम टाइम में अधिक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको मिल सके, ठीक है। JK Loan Job, वहाँ पर भी मैं अपलोड कर दूंगा वीडियो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर फॉर्म वॉर्म की जानकारी देता रहता हूँ, तो आपको मिल जाएगी बेसिकली वहीं, वहीं पर मिल जाएगी। जब तक फॉर्म नहीं आते तब तक वही वीडियो अपलोड कर देंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के, और जैसे फॉर्म आएंगे तो वहाँ पर इन्फॉर्म कर देंगे, ठीक है। तो जितना दो चैनलों से क्या है आपका बेस्ट तैयारी हो पाएगी, ज़्यादा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको मिल पाएंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया, तो उसको भी जाके फॉलो कर लेना जो नए हैं, और जिनको पता है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, उनको तो मिल ही रहा होगा। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस पादप कोशिका में केंद्रक अनुपस्थित होता है? किस पादप कोशिका में केंद्रक अनुपस्थित होता है? Most important question. Nucleus is absent in which of, uh, in which plant cell? Nucleus is absent in which plant cell? Xylem parenchyma, phloem parenchyma, या फिर स्लाइव ट्यूब सेल, या फिर कॉम्बिनियन सेल यानी कि सहचर कोशिका। बहुत अच्छे क्वेश्चन है। किस पादप कोशिका में केंद्रक अनुपस्थित होता है? तो ये कोशिका का यहाँ पर नाम दिए गए आपको बताना है, ये सब पादप कोशिका है। तो आई होप आपने वन ऑप्शन चूज कर लिया होगा गाइस। चेक नाउ, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा छलनी नलिका, ठीक है, यानी कि स्लाइव ट्यूब सेल, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, मैनिटो निम्न में से किसका संचित भोजन है? Mannitol. Mannitol is storage food of Gracilaria, Porifera, Fucus, उपयुक्त में से कोई नहीं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आपको वन ऑप्शन चूज कर लेना है। कर लिया होगा वैसे आपने, इंटेलिजेंट जो हो आप, क्योंकि GK MCQ MK के सब्सक्राइबर हो आप। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा गाइज फ्यूकस, ठीक है। मैनिटोस निम्न में से किसका संचित भोजन है। और अगर आपको नहीं आया ना तो कोई कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हमारा पहला वीडियो इंग्लिश हिंदी मीडियम का और हार्ड क्वेश्चन का, तो कोई दिक्कत नहीं। दो से तीन बार इस वीडियो को देख लेना, सब कुछ याद हो जाएगा गाइज। हम भी ऐसा ही करते थे और वीडियो से ज़्यादा होते आप किताब लेके पढ़ते हो ना, इतना इंटरेस्ट उसमें नहीं आता जितना वीडियो में आता है, ठीक है। ईयरफोन सबके पास है, मोबाइल आजकल सबके पास है, और इसका सदुपयोग करोगे तो सब देखो आगे जाओगे, ठीक है ना। दुरुपयोग आपको नहीं करना है और आप करोगे भी नहीं, आपको समझदार हो, साइंस के स्टूडेंट हो, ठीक है। तो इसका सदुपयोग करो और हेडफोन का यूज़ कर लिया करो ताकि आपको बाहर की कोई शोर ना आए, सारी इन्फॉर्मेशन आपके कानों के अंदर थ्रू आपके माइंड में चली जाए, ठीक है ना। तो ये जो तीस क्वेश्चन हमने यहाँ डिस्कस किए, तो आप अपनी ईमानदारी से कमेंट में बता देना किसके कितने सही थे कितने गलत थे, यानी कि तीस में से कितने क्वेश्चन आपके सही गए, बीस गए हो, किसके दस गए हो, किसके पंद्रह सही गए हो, तो बता देना, ठीक है। कोई शर्माने वाली बात नहीं है, ताकि अगर जिनके कम गए ना तो उसको तो दो से तीन बार देखना है, और जिसके दस क्वेश्चन ही मतलब सही गए हो तो उसको तो चार बार देखना चाहिए वीडियो, ठीक है ना। और जिनके कुछ जैसे कि पच्चीस क्वेश्चन करेक्ट गए तीस में से, तो कोई दिक्कत नहीं, उसके तो कोई दिक्कत नहीं, एक बार भी देख लिया। लेकिन जिसके बीस पंद्रह ऐसे गए तो दो से तीन बार आपको वीडियो देखना है ताकि सब कुछ आपको याद हो जाए, ठीक है। और मैंने आपको बता ही दिया, हमारा जो JK Loan Job चैनल सबको पता है, JK Loan Job, नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक दे दिया मैंने उसका, वहाँ पर भी आपको इंग्लिश और हिंदी मीडियम में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। दो चैनलों से इंग्लिश और हिंदी में कितना बड़ा मज़ा है, ठीक है ना। ताकि क्योंकि आपके एग्जाम बहुत जल्द आने वाले हैं, तो इसलिए थोड़ा सा क्विकली रहना होगा और जितना टाइम मिल पा रहा है आपके लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हम प्रिपेयर कर पा रहे हैं, ठीक है ना। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंडों के साथ ताकि उनको भी पता लग सके। और बुक वुक परचेज करना चाहते हो तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और विटामिन का वीडियो नहीं देखा है तो उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और हमारा जो JK Loan Job चैनल है उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो जाइए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं, वहाँ से अपनी जो कमियाँ हैं उसको पूरा कीजिए। ओके, धन्यवाद।